Good morning friends, legal adviser के सेगमेंट में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करते हैं कि यदि आपके साथ जो भी आपका रिज़ल्ट है, अगर उसमें कोई हेरा फेरी हुई है, उसमें कोई छेड़छाड़ करके आपका गलत रिज़ल्ट भेज दिया गया है या गलत रिज़ल्ट बनाया गया है, आपकी यानी जो भी नौकरी की परीक्षा होती है या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम जो आप देते हैं उसमें आपके साथ हेरा फेरी हुई है, तो आप किस प्रकार से उसकी कंप्लेन कर सकते हैं और आपके साथ किस प्रकार से उस पर कार्रवाई आप करवा सकते हैं जिस ऑफिसर ने आपके रिजल्ट के साथ हेरा फेरी की है, आप उसको सज़ा किस प्रकार से दिलवा सकते हैं जिससे वो दोबारा से इस प्रकार की गलती नहीं करेगा। तो फ्रेंड्स, उसके लिए बताना चाहूँगा कि सबसे जो पहला प्रोसीजर होता है, जैसे आपको लगता है कि आपके रिजल्ट के साथ कोई हेरा फेरी हुई है, तो उसके लिए अपने रिजल्ट की आप इन्फॉर्मेशन मंगवा सकते हैं कि आपका रिजल्ट किस प्रकार से आया। तो उसके लिए आपको R T I, right to information का एक कानून है, उसके माध्यम से आपको अब सारी जानकारी एक तय फॉर्मेट में भेजनी होती है, आपका रोल नंबर वगैरह और जो भी सारी इन्फॉर्मेशन है, जैसे आप वो भेजते हैं इन्फॉर्मेशन के लिए आरटीआई में लगाते हैं तो आपके पास सारी आपके रिजल्ट से संबंधित सारी इन्फॉर्मेशन आ जाती है। लेकिन फ्रेंड्स, अगर आपको ऐसा लगता है कि आप उससे संतुष्ट नहीं हैं और आपके साथ न्याय नहीं हुआ आरटीआई में ठीक प्रकार से, जैसे आप एक्सपेक्टेशन आपकी थी कि इतने नंबर आने चाहिए उस प्रकार से आपको नहीं मिले हैं, तो उसके लिए आप दूसरा तरीका भी अपना सकते हैं। जैसे आप जो भी एग्ज़ाम देते हैं कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम, वो कोई संस्था उस प्रकार के एग्ज़ाम को करवाती है, तो जो भी संस्था एग्ज़ाम को करवाती है उस संस्था की वेबसाइट पर आपको जाना होगा और वेबसाइट में आप ऑनलाइन भी कंप्लेंट कर सकते हैं। ऑनलाइन वेबसाइट में जाएंगे तो वहाँ कंप्लेंट का ऑप्शन फॉलो करेंगे, उसमें सारे जो भी दिशा निर्देश होंगे यानी इंस्ट्रक्शन होंगे उसमें आपको फिलअप करना होगा, आप उसके माध्यम से कंप्लेंट करवा सकते हैं। लेकिन आप इस प्रकार से ना चाहें तो उसमें वेबसाइट में आप जो भी डिपार्टमेंट के जो भी सीनियर ऑफ अथॉरिटीज़ होते हैं, जो भी अधिकारी होते हैं, उनको डायरेक्ट आप वहाँ से एड्रेस आप निकालिए उनका, वहाँ पर एड्रेस भी होता है वेबसाइट में, संस्था की वेबसाइट में, और एड्रेस के माध्यम से अपनी सारी इन्फॉर्मेशन की समरी बनाकर आपका रोल नंबर और नाम पता वगैरह लिखकर आप उनको भेज दीजिए। तो उस पर भी वो उस अपनी जो भी जानकारी आपकी होगी चेक करवा कर आपको न्याय देंगे। लेकिन उसमें और तीसरा ऑप्शन भी होता है, आप चाहें तो वहाँ पर ई जो भी वेबसाइट होती है उसमें ईमेल एड्रेस भी लिखा होता है, आप ईमेल के माध्यम से भी अपनी इन्फॉर्मेशन को वहाँ भेज सकते हैं, जिससे आपके साथ न्याय आपको मिलेगा और आपको सारी इन्फॉर्मेशन जो भी रिजल्ट से संबंधी है आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। उसके बाद बात करूँगा कि तीसरा ऑप्शन भी होता है, आप अगर इस दूसरे स्टेप से आप सहमत नहीं हैं, आपको लगता है आपके साथ न्याय नहीं हुआ और आपकी नौकरी जैसे आपको मिलने वाली थी उसमें आपको लगता है कि आपके कम नंबर आए हैं और आपके साथ रिजल्ट में हेरा फेरी हुई है, तो उसके लिए तीसरा ऑप्शन भी होता है, आप उसके लिए कोर्ट में जाकर अपने न्याय की मांग कर सकते हैं। यानी आपका उसमें अधिकार है। जो भी आप कोर्ट में जाएंगे तो उसके लिए आपको, जैसे आपने कोर्ट के लिए मन बना लिया है तो आपको हाई कोर्ट में अप्रोच करना होगा। हाई कोर्ट में आप किसी वकील के माध्यम से इसके लिए आप फाइट कर सकते हैं, जिसमें जो भी आपके साथ आपका रिजल्ट जो आया है उसमें हेरा फेरी हुई है, उसमें आपको ज़रूर न्याय मिलेगा। तो आप इस जो भी मैंने तीन स्टेप बताए हैं कि आप सबसे पहला स्टेप ये है कि आप राइट टू इन्फॉर्मेशन यानी आरटीआई लगाकर अपने रिजल्ट की इन्फॉर्मेशन मंगवा सकते हैं। दूसरा ऑप्शन ये है कि आप जिस संस्था ने एग्ज़ाम को कंडक्ट करवाया है उसकी वेबसाइट पर जाकर भी कंप्लेंट आप करवा सकते हैं, जिससे जो भी सहमत नहीं है तो आपको न्याय मिलेगा। तीसरा ऑप्शन मैंने बताया कि आप कोर्ट के माध्यम से यानी हाई कोर्ट में अप्रोच कर सकते हैं, किसी वकील को हायर करके वहाँ पर आप, वहाँ पर आप केस को फाइट कर सकते हैं। तो यदि आपको लगता है कि आपके साथ रिजल्ट में हेरा फेरी हुई है तो इस प्रकार से जो भी संबंधित अधिकारी ने हेरा फेरी की है उसकी आप कंप्लेंट करवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस संबंध में कुछ और आपको जानना या समझना हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। Have a nice time.